नमस्कार, मैं अनिल कुमार गुप्ता, राजकीय महाविद्यालय के, राजकीय महाविद्यालय अजमेर के भौतिक विभाग से। BSc part one mathematics section C A और डी में फिजिक्स के तृतीय पेपर विद्युत चुंबकत्व के व्याख्यान को व्याख्यान हेतु प्रस्तुत हूँ। हमने अपने इस तृतीय पेपर में अब तक पाठ्यक्रम की रचना, परीक्षा पद्धति जानने के बाद पाठ्यक्रम प्रारंभ किया और मैंने आपको बतलाया था कि हम पाठ्यक्रम को धीरे-धीरे आपकी बारहवीं क्लास के ज्ञान से, अद्यतन से आगे बढ़ाएँगे। हमने अब तक कूलम का नियम पढ़ा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़ी, विभव क्या होगा, विभवांतर क्या होगा, समविभव पृष्ठ क्या होगा, और साथ ही साथ परीक्षाओं में पूछे गए कुछ कंसेप्चुअल प्रॉब्लम को भी हमने सॉल्व किया था। अब हम Electrical potential energy को सीखते हैं। देखिए, पोटेंशियल एनर्जी, स्थितिज ऊर्जा एक ऐसा पद है जिसे आप छोटी क्लासेस से सीखते हुए आ रहे हैं। कार्य क्या होगा, ऊर्जा क्या होगी, शक्ति क्या होगी, फिर ऊर्जा के अनेक प्रकार और यांत्रिक ऊर्जा में हमने स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा की बारे में जानकारी की है। आप देखिएगा, आपको ध्यान होगा कि हम प्रकृति के अंदर फंडामेंटल जो इंटरेक्शन मान के चलते हैं वो फंडामेंटल इंटरेक्शन है gravitational interaction, electromagnetic interaction, strong interaction और वीक इंटरेक्शन। और हम जानते हैं कि इन इंटरेक्शन में गुरुत्वाकर्षण बल, कूलम बल, नाभिकीय बल, इस प्रकार के बल कार्यकारी होते हैं और इन बलों की उपस्थिति के कारण ही स्थितिज ऊर्जा बनती है।
अपने विषय की ब्यूटी ये है कि यदि हम गुरुत्वाकर्षण अन्योन्य क्रिया में स्थितिज ऊर्जा सीख रहे हैं अथवा विद्युत चुंबकत्व अन्योन्य क्रिया में स्थितिज ऊर्जा सीख रहे हैं अथवा नाभिकीय बलों के अंतर्गत स्थितिज ऊर्जा का अध्ययन कर रहे हैं, तब जो कंसेप्ट है, जो कल्पना है, जो कार्य करने की पद्धति है, वो हर जगह समान होगी, चाहे इंटरेक्शन प्रोसेस क्यों ना बदल जाए। तो जिस प्रकार से आपने छोटी क्लासेज में, पिछली क्लासेज में स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करने का तरीका सीखा है, उसी तरीके को उपयोग में लेते हुए हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन के केस में Electrical Potential Energy भी ज्ञात कर सकेंगे, निकालेंगे। देखिएगा, आपको ये जानकारी है कि कोई आवेश रखा जाता है तो आवेश की उपस्थिति के कारण उसके चारों ओर कोई विद्युत क्षेत्र बन जाता है। अब यदि कोई दूसरा आवेश इसमें लाया जाए तो उसको निश्चित रूप से इस क्षेत्र के विरुद्ध में कुछ कार्य करना पड़ता है। मान लीजिएगा एकांक धन आवेश है तो जो किया गया कार्य है वह किया गया कार्य ही विद्युत विभव कहलाएगा और इसी प्रकार से हम विद्युत विभव को परिभाषित भी करते हैं। अतः Q आवेश को इस निर्दिष्ट स्थान पर स्थापित करने में जो कार्य किया जाएगा वह किया गया कार्य QB होगा। और ध्यान रहे, जो कुछ कार्य किया गया है इस क्षेत्र के विरुद्ध वो किया गया कार्य ही स्थितिज ऊर्जा के रूप में प्रकट होगा। क्या कहना चाह रहे हैं? यदि दो या दो से अधिक बिंदुवत आवेश का निकाय है और उन आवेश को उनकी स्थितियों तक अनंत से लाकर स्थापित करने में जो कार्य किया जाएगा, कुल किया गया कार्य का मान ही उस निकाय की Electrical Potential Energy कहलाएगा। अब आप देखिए इस डायग्राम को। मैंने इस डायग्राम में एन डिस्क्रीट चार्जेस को दिखाया है। मान लीजिएगा Q1 आवेश को हम अनंत से R1 तक ला रहे हैं।
तो निश्चित रूप से जिस प्रकार से हमने अपने पिछले व्याख्यान में potential energy के एक्सप्रेशन निकाले थे, तो जब आप Q1 आवेश को अनंत से R1 तक ला रहे हैं तो उसके कारण पोटेंशियल होगा और पोटेंशियल का मान इस समीकरण एक से दिया जाएगा, phi one is equals to K Q one upon magnitude of R minus R one. खास बात जो ध्यान रखनी है वो ये है, क्योंकि आप जो चार्ज ला रहे हैं Q1 वह फील्ड फ्री स्पेस में ला रहे हैं। फील्ड फ्री स्पेस में लाने के कारण यहाँ पर जो किया गया कार्य है वह शून्य होगा। ये महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि आप फील्ड फ्री स्पेस में आवेश को ला रहे हैं अनंत से आर तक, इसलिए विभव तो होगा लेकिन जो किया गया कार्य है वह शून्य होगा। विभव के मान को मैंने समीकरण एक से लिख दिया है। ओके, अब आप एक एक करके सारी व्यवस्था पर विचार कीजिए। अब मान लीजिएगा मैं Q2 charge को R2 तक ला रहा हूं, Q2 charge को R2 तक ला रहा हूं, तो निश्चित रूप से जो पहले से उपलब्ध है विभव फाई वन are, उसके विरुद्ध में कार्य करना पड़ेगा और जो कार्य किया जाएगा उसका मान कितना होगा, जो अभी जैसे हमने बताया था, जो आवेश कार्य का जो मान होता है वह आवेश और विभवांतर के गुणनफल से दिया जाता है। इसलिए इस केस में जब हम Q2 आवेश को ला रहे हैं तो किया गया कार्य का मान होगा W2 बराबर होगा Q2 phi one R. तो Q2 as it is रखते हुए फाई वन are का मान रख सकते हैं और जब हम इस प्रकार से करेंगे तो हमें ये समीकरण दो प्राप्त हो जाएगी। ओके, अब हम एक कदम और आगे चलते हैं। मान लीजिएगा अब हम Q3 को लाते हैं। Q3 आवेश को अनंत से R3 स्थिति पर लाते हैं। तो Q3 आवेश को जब आप अनंत से R3 स्थिति पर ला रहे हैं तो पहले से ही जो विभव निकाय पर उपलब्ध है वह फाई वन है, फाई टू है। तो इन दोनों विभव के विरोध में कार्य करना पड़ेगा और जो किया गया कार्य है वह पुनः किस प्रकार से दिया जाएगा, किया गया कार्य आवेश गुणा विभवांतर से दिया जाएगा। और इस केस में जो विभव है वह है फाई वन और फाई टू है। परिणाम स्वरूप किया गया कार्य का जो मान होगा वह Q3 का गुणनफल फाई वन के साथ और Q3 का गुणनफल फाई टू के साथ, और इस प्रकार से कुल किया गया कार्य हमें मिल जाएगा।
तो मैंने इस समीकरण में क्या लिखा है, किया गया कार्य W3 बराबर होगा, Q3 को बाहर ले लिया है, विद इन ब्रैकेट हो गया phi one R plus phi two. अब इस समीकरण में फाई वन और फाई टू के मान जो समीकरण एक और दो में निकाले गए हैं हम उनको रख सकते हैं और रखने के बाद मुझे इस प्रकार से समीकरण तीन प्राप्त हो रही है। आप समझने का प्रयास करें, हम एक एक कदम आगे चल रहे हैं। पहले हम Q1 को R1 तक लाए थे, फिर Q2 को लाए हैं, फिर Q3 को लाए हैं। अब मान लीजिए और एक कदम आगे चलें। जब हम एक कदम और आगे चलते हैं तो हम कहते हैं, मान लीजिएगा Q4 को <coughs> मान लीजिएगा आवेश Q4 को मैं अनंत से R4 तक ला रहा हूँ। तो जब मैं आवेश Q4 को अनंत से R4 तक ला रहा हूँ तो मुझे विभव के विरोध में कार्य करना पड़ेगा और निकाय में विभव पहले से ही जो उपलब्ध हैं वह Q1 के कारण है, वह Q2 के कारण है, Q3 के कारण है। तो इन विभव जो पहले से उपलब्ध है वह विभव है phi one, phi two, phi three. तो निश्चित रूप से अब Q4 को हमें इन सब के साथ में गुणनफल ज्ञात करना पड़ेगा और प्रत्येक के गुणनफल का जो योग है वह किया गया कार्य बन जाएगा, क्योंकि किया गया कार्य आवेश और विभव के गुणनफल से दिया जाता है। इसलिए W4 हो गया Q4 and within bracket phi one plus phi two plus phi three. समीकरण नंबर एक, समीकरण नंबर दो, समीकरण नंबर तीन, तीनों समीकरण से हमने phi one, phi two, phi three के मान प्रतिस्थापित कर दिए हैं। और जब ऐसा प्रतिस्थापित किया है तो उस प्रतिस्थापन से हमको समीकरण चार मिल गई है। क्या मतलब हुआ? <clears throat> मैंने आपको चार कदम चलाया, Q one, Q two, Q three, Q four को। <clears throat> तब हम कुल जो W है उसके मान को ज्ञात कर सकते हैं, चारों के जोड़ से दिया जाएगा और हमने चारों समीकरण के मानों को यहाँ पर प्रतिस्थापित कर दिया है। <clears throat> ओके, अब हम क्या कह रहे हैं कि निकाय में कुल जो आवेश हैं वो एक दो तीन चार नहीं है, मान लीजिए कैपिटल एल कैपिटल एन है, इसलिए जो परिणामी किया गया कार्य होगा वह क्या होगा, इस समीकरण से दिया जाएगा W one plus W two plus W three plus dot dot W N बराबर क्या हो गया, बराबर क्या हो गया, one by two summation of I is equals to one to N summation of J is equals to one to N K Q I Q J upon R I minus R J. अब इस समीकरण में आप देख रहे हैं कि मैंने एक वन बाई टू का फैक्टर इंट्रोड्यूस किया है। वन बाई टू का फैक्टर क्यों इंट्रोड्यूस किया है, उसका कारण यह है कि जब हम आवेश के पेयर को लेते हैं कैलकुलेशन करने में, तो जैसे आई और जे एथ का हमने युग्म लिया, उसी प्रकार से जे एथ और आई एथ का युग्म लें तो दोनों जो युग्म हैं वो समान होते हैं। जैसे कि मैंने लिखा है Q one up Q one Q two by R one R two और Q two Q one by R two R one, तो दोनों मान समान है, यानी दोनों मान समान होने के कारण इसका अर्थ ये हुआ कि इस कैलकुलेशन में एक ही चीज़ दो बार जुड़ रही है, अतः हमने एक मल्टीपल वन बाई टू का लगा दिया है। अतः एन बिंदुवत आवेश के कारण निकाय की कुल स्थितिज ऊर्जा का जो मान होगा वह मान क्या हो गया, U is equals to one by two <coughs> summation of I is equals to one to N and summation is equals to J is equals to one to N और K Q I Q J upon R I minus R J का मैग्नीट्यूड। और इस प्रकार से यदि हम क्यू आई को बाहर ले लें तो किस प्रकार से हम इस समीकरण को लिख सकते हैं, one by two summation of I is equals to one to N, Q I को मैंने दूसरे समेशन से बाहर ले लिया है और दूसरा समेशन किस प्रकार का रह गया, summation J is equals to one to N K Q R upon R I J. और कल हमने जो विभव की समीकरण निकाली थी, आपको ध्यान आ गया होगा कि जो दूसरा हमारा समेशन है यह विभव के मान को प्रदर्शित करता है, दर्शाता है। अतः हम लिख सकते हैं one by two summation of I is equals to one to N Q I as it is, और ये जो दूसरी समीकरण बनी है हम इसको लिख सकते हैं विभव की समीकरण में, अतः फाई आर जे।
फाई आर जे क्या हो गई? बिंदु आर आई पर विभव के मान को दर्शा रही है और इस प्रकार से हम सिस्टम की Electrical Potential Energy को दर्शा सकते हैं। ये उसकी एक अंतिम समीकरण है। आप जानते हैं सामान्य रूप से हम एनर्जी को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में दर्शाते हैं और इलेक्ट्रॉन वोल्ट को लिखते कैसे हैं? स्मॉल ई बी में लिखते हैं। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा की परिभाषा किस प्रकार से देते हैं? एक इलेक्ट्रॉन को जिस पर चार्ज का मान 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम है, जब एक वोल्ट के विभवांतर से त्वरित करें तो जो गतिज ऊर्जा के तुल्य होगी वह आवेश के निकाय की स्थितिज ऊर्जा बनेगी। यह आवेश के निकाय की स्थितिज ऊर्जा शून्य हो सकती है, धनात्मक हो सकती है, ऋणात्मक भी हो सकती है। स्थितिज ऊर्जा के चिन्ह का जो मान है वो किस प्रकार की होगी वह आवेश की प्रकृति पर तय करेगा, ये निर्भर करेगा। और इस प्रकार से आवेशों की स्थितिज ऊर्जा का मान उनके द्वारा उत्पन्न विद्युत क्षेत्र में संचित रहता है। मैंने कुछ प्रॉब्लम्स, ये तीन प्रॉब्लम्स आपको इसमें सॉल्व किए हैं और इस तीन प्रॉब्लम्स में जो तीसरे नंबर का प्रॉब्लम है यह परीक्षा में पूछा गया है, उसको भी मैंने सॉल्व किया है। आपको इन सबको देखना चाहिए और और इस सब काम को करने के बाद फिर हम अगला टॉपिक कर लेंगे। धन्यवाद।